पहना पड़ता है प्रेस के मित्रों आज कल हैं ये किसी बार के मित्र मोधी जी के मित्र 24 घंटा 24 घंटा नरेंद्र मोधी की काट वीडियो देखेगा और ऐसा लगता है कि आज कल के पत्रकार जो एंकर्ज हैं सवाल पूछते हैं लगता है कि ये बीजेपी के मतलब या तो कार्य करता है या इनके पेरोल पे है देखिये लड़ाई सम्विदान को बचाने की है एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी इंडिया अलायंस Constitution को सम्विदान को लोगतंत्र को बचाने में लगी है दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी RSS इस किताब को खतम करना चाहते है जो ये अम्बेटकर जी की देन है जिसमें फूले जी की सोच है महात्मा गांदी जी जवालाल नहरू जी जिन्होंने मिलकर हिंडुस्तान की जनता के साथ सालों लड़ाई करकर ये इस देश को दिया इसको नरेंद्र मोदी बीजे पी बदलना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं इसी से हिंडुस्तान के गरीब लोगों को, किसानों को, पिछणों को, गलितों, आदिवासियों को, माइनॉरिटीज को, गरीब जनरल कास को अधिकार मिलता है इसके बिना, आप कहीं के नहीं रहोगे जो भी आपके पास है, सारा उनी 22-25 लोगों के हाथ में चला जाएगा मन्रेगा बना, भोजन का अधिकार, जमीन अधिकारन बिल, हरी करान्ती, सफेद करान्ती, बैंक नैशनलाइजेशन ये सारे के सारे काम, इस किताब ने आपको दिये है, और मैं आपको बता रहा हूँ, जिस दिन ये गाइब हो गई जिस दिन बीजेपी ने सच मुच में इसको खतम कर दिया, तो आप हिंदुस्तान को नहीं पहचान पाऊगे ये है लड़ाई, और मैं देश से कहना चाहता हूँ, कि जो अमबेटकर जी ने हमें दिया, महत्मा गांदी जी ने दिया, उसको हम कभी खतम नहीं होने देंगे, सवाल नहीं उठता, कभी उनके नेता सम्विधान को बदलने की बात करते हैं, कभी कहते हैं, कि आरक्षन खतम कर देंगे मोधी जी बस एक सवाल का जवाब दे दें, ये जो पचास परसेंट का लिमिट अरक्षन पे लगा है, किसी भी भाशन पे वो कह दें, कि पचास परसेंट की लिमिट को वो हटा देंगे, कहीं भी जागे कह दें, हमने निन्ने लिया है, चुनाओ के बाद ये जो आर्टिफिशल लिमिट लगा रखी है, जिससे करोणों लोगों को नुकसान हो रहा है, पचास परसेंट रेजर्वेशन की लिमिट को हम तोड़ के हटा देंगे, बार फेग देंगे इसको, देश में पंदरा परसेंट दलित अबादी है, आठ परसेंट आदिवासी है, और तक्रीबन पचास परसेंट, कम से कम पचास परसेंट पिछड़े वर की अबादी है, पचास, पंदरा और आठ कितना हुआ, कितना, तिहत्तर, मैंने शुरुआत में कहा, कि ये मीडिया वाले हमारे दोस्त, जनता सब जानती है, इनकी गलती नहीं है ये, इनको इनको इन पे लगाम लगा रखी है, उपर से अधानी जी ने बाहन रखता है, खोलते नहीं है, इनकी गलती नहीं है, इनका कुछ लेना देना नहीं है, ये मुस्कुरा रहे हैं, कह रहे हैं हमें तो सैलरी चाहिए, बच्चों को देखबाल करना है, बच्चों को देखबाल करना है, हमारी गलती नहीं है, मगर आपकी जिम्मेदारी बनती है, उस जिम्मेदारी को आप पूरा नहीं कर रहे हो, मगर पिछ्ड़े दलित आदिवासीओं की 73% अवादी है ये बड़े बड़े मीडिया की company की list निकालिये उनके नाम देखिए मालिकों के नाम देखिए बड़े बड़े anchors के नाम देखिए बड़े बड़े पत्रकारों के नाम देखिए आपको एक पिछणा नहीं दिखाई देगा एक दलित नहीं दिखाई देगा एक आदिवासी नहीं दिखाई देगा एक गरीब कास का जनरल एक जनरल कास का गरीब नहीं दिखाई देगा इसलिए ये कभी किसानों की बात नहीं करते मजदूरों की बात नहीं करते बेरोजगारी भागीदारी की बात नहीं करते यह अमबानीची की शादी दिखाते हैं आप लोगों को उसमें आपको दिखाते हैं देखो देखो किसीने 10 करोड की घड़ी पहन रखी है किसीने 2 करोड का ड्रेस पहन रखा है वो बिखाते हैं मगर किसान भूका मर रहा है खेतों में पानी नहीं है महंगाई बढ़ती जा रही है इन बातों के बारे में ये कभी नहीं बताएंगे ये आपके हैं ये ये अदानी के हैं जो हिंदुस्तान के 22 सबसे अमीर लोग कहते हैं करते हैं मुंबाई का एरपोर्ट उठा ले गए CPI ED का दवाब लगाया अधानी जी को पकड़ा दिया मीडिया ने कुछ नहीं कहा पोर्ट एरपोर्ट इंफ्रस्ट्रक्चर डिफेंस इंडस्ट्री सारे की सारी उठा गए ले गए मीडिया कुछ नहीं कहती मगर इंकी जिम्यदारी बनती है प्रश्टा चार होता है एलेक्टोरल बॉंड्स का हजारों करोर रुपए का प्रश्टा चार होता है हफ्ते बाजी होती है आँकों के सामने मीडिया वाले एक शब नहीं बोलते उदर सुप्रीम कौट कहता है कि एलेक्टोरल बॉंड्स कीम इलीगल है बरश्टा चार हुआ है इसमें पंद कर दो इसको अब जानते हैं एलेक्टोरल बॉंड्स कीम में क्या हो रहा था हमने तारीके मांगी यह तारीक नहीं दे रहे थे मोधी जी कहते हैं राजनेती को मैं साफ करना हूँ अगर आप राजनेती को साफ कर रहे हैं तो सारे के सारे डोनर्स के नाम आपने छुपा के क्यूं रखे हुए है जब डोनर के नाम सामने आते हैं तो पता लगता है एक दिन एक company को contract मिलता है 1000 क्रोड रुपय का उसके एकदम बाद वो company BJP को पैसा देती है किसी और company पर CBA case केस कोलती है वो company BJP को 1000 क्रोड रुपय देती है case बंद हो जाता है righteousness के सामने नरेंद्र मोदी भरष्टचार करने है मीडिया कुछ नहीं कहती आप कहे ही नहीं फिर 200 सबसे बड़ी कंपनियों के लिस निकालिए उनके नाम निकालिए उनके बड़े सीनियर मैनेजमेंट में जो लोग हैं उनके नाम निकालिए आपको एक पिछड़ा एक दलित, एक आदिवासी, एक गरीब जनरल कासका नहीं मिलेगा 22 लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने 16 लाग करोड रुपय करजा माफ करके दिया है आप शेम कह रहे हो मगर 16 लाग करोड रुपय कितना होता जानते हो आम आदमी नहीं समझ सकता आप और हम नहीं समझ सकते 16 लाग करोड रुपय क्या होता है मैं आपको बताता हूँ अगर आप हमने किसानों का करजा माफ किया था जब यूपिय गे सरकार थी अगर आप किसानों का करजा माफ 24 बार 24 साल के लिए हर साल करजा माफ करोगे उतना पैसा नरेंद्र मोधी ने 22 लोगों को दिया है 24 साल का मन्रेगा का पैसा 24 बार किसान का करजा माफ करो उतना पैसा दे दिया है हलात यह है कि 22 लोगों के पास उतना धन है जितना 70 करोड लोगों के पास है एक परसेंट हिंदुस्तान के हाथ में 40% हिंदुस्तान का धन है और किसी भी संस्ता में आप देख लो सरकार में देख लो, corporate इंडिया में देख लो मीडिया में देख लो private hospital में देख लो private colleges, universities में देख लो, आपको एक पिछड़ा नहीं मिलेगा एक गलित नहीं मिलेगा, एक आदिवासी नहीं मिलेगा 90% अबादी है आपकी आपकी कोई भागीदारी है यही नहीं पिछणों की बात करनी है गलित आदिवासी है दूड़ना है उनको मज़दूरों की लिस्ट में जाके देखो उनको जो मन्रेगा करते हैं वहाँ जाके देखो कॉंट्राइक लेबर का काम करते हैं वहाँ जाके देखो 90% हिंदुस्तान या मन्रेगा कर रहा है या कॉंट्राइक लेबर कर रहा है या कहीं सर्क पे मज़़ूरी कर रहा है और हिंदुस्तान की पावर स्ट्रक्चर में कहीं नहीं कहीं नहीं है 650 हाई काउट के जज़ है आपकी अबादी 73 परसेंट है 650 में 100 भी नहीं है 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते है 90 आएस अपसर है बजट को वो बाटते है महराश्चरा वो कितना पैसा मिलेगा करनाटक कितना जाएगा सरकों में कितना जाएगा डिफेंस में कितना जाएगा शिक्षा स्वास में कितना जाएगा वो 90 लोग डिसाइड करते है उनकी लिस्ट निकाली मैंने चलो देखते हैं पिछड़े कितने है दलित कितने है आदिवासी कितने है 90 में से 3 OBC है 3 दलित है एक आदिवासी है और बैक आफिस में बैठा रखे हैं आप ये मत सोचिए कि फाइनांस मिनिस्ट्री में है डिफेंस मिनिस्ट्री में है बड़ी मिनिस्ट्रियों में नहीं साथ लोग है 73% आपकी अबादी साथ लोग है नपे में से पीचे बेढ़ा रखे है चू नहीं कर सकते वो और अगर 100 रुपे खर्च होता है बजट में तो 6 रुपे 10 पैसे का निर्णे ये साथ अपसर लेते हैं और कभी भी इनका वीटो लग सकता है और यही हालत हर सरकार में महराश्टरा की सरकार में भी यही है उत्तर प्रदेश की सरकार में भी यही है दिल्ली की सरकार में भी यही है तो 90% के पास यहां कुछ है ही नहीं यह सचाई है इसलिए हमने manifesto में साफ लिखता है हमारी सरकार आएगी तो हम जाती जन्गरना कराएंगे economic survey कराएंगे और हिंदूस्तान के हर संस्ता का survey कराएंगे मतलब ये पता लगाएंगे कि press में media में पिछले बर के कितने लोग हैं हिंदूस्तान की corporate India में पिछले बर प्राइबेट हस्पतालों में, डॉक्टरों में कितने हैं, कॉलेज उनिवर्सिटी में कितने हैं, इससे दूद का दूद पानी का पानी हो जागा, हिंदुस्तान की जनता को पता लग जागा हमारी कितनी भागिदारी है, ये बाईयों और बेनों करांतिकारी कदम है, इससे क अच्चाई मालम हो जाएगी, आपको पता लगजाएगा कितना बेफकूप बनाय जा रहा है हिंदुस्तान की जनता का, और एक दम हिंदुस्तान की जनता जागरूख हो जाएगी, और उसके बाद एक नई राजनेती शुरू होगी हिंदुस्तान, नरेंद्र मोदी जिस दिन मैंने ये जाती जनगर्णा की बात की उससे पहले रोज नरेंद्र मोदी जी कहते है मैं OBC हूँ मैं OBC हूँ अच्छा जिस दिन मैंने जाती जनगर्णा की बात की कहते हिंदुस्तान में तो कुछ जाती नहीं है दो ही जान थे, एक अमीर, एक गरीब, अच्छा पहले आप OBC थे, हमने जाती जनगर्णा की बात की, OBC को सच मुझ में अधिकार देने की बात की, आप कहते हैं, OBC तो ही नहीं, आप डिसाइड करो, आप OBC हो या नहीं हो, हिंदुस्तान में OBC वर्ग है, हाँ या ना, देश को बता दो, मगर हमने डिसिजन ले लिया है, जाती जनगर्णा होगा, 50% का यह जो बैरियर बना रहा है, इसको तोड़ फोड़ के हमने परे कर देंगे, और जो हमारे, जो हमारे, सेंसस से, हिस्सेदारी मिलेगी, मराटास को, धंगर को, बाकी चोटी-चोटी जातियों को, हिस्सेदारी मिलेगी, अब सवाल उठता है, नरेंद्र मोदी जी ने पिछले 10 साल, 22 लोगों को फाइदा पुचाया है, जो भी था, जो भी देना था, 22 लोगों को उन्होंने दिया, अभी में, एरपोर्ट पे, ये लखनव से आया, लखनव एरपोर्ट, उधर, अदानी जी का बड़ा, वहाँ पे साइन था, लखनव एरपोर्ट पकड़ा दिया उनको, मुंबई एरपोर्ट पकड़ा दिया, सारे के सारे एरपोर्ट पकड़ा दिये, पहले पब्लिक सेक्टर में 90% को रास्ता मिलता था आरक्षन था पब्लिक सेक्टर को पूरे को पूरे प्राइवेटाइज कर दिया रेलवे में आपको नौकरी मिलती थी उसको प्राइवेटाइज करने में लगे हुए है यह बुलेट ट्रेन का बहाना है इनका प्राइवेटाइज करने का बहाना है ये तो जहां भी आप देखो जो आपके रास्ते थे वो सब बंद कर दिये पहले आप सेना में जाते थे पेंशन मिलती थी अगर कुछ होता था शहीद का दर्जा मिलता था कैंटीन मिलती थी उसको भी खतम कर दिया नरेंद्र मोदी नई योजना लाए अगनीवीर योजना दो तरीके के शहीद बना दिये एक नॉर्मल सोलजर जिसको पेंशन मिलता है दूसरा अगनीवीर अगर वो शहीद होगा उसको ना शहीद का दर्जा मिलेगा ना पेंशन मिलेगी नेक कॉंपेंसेशन मिलने वाली तो आपके सारे के सारे रास्ते इन्होंने बंद कर दिये अब इंडिया की सरकार आएगी तो यह आपके जो रास्ते हैं यह फिर से खोलने पड़ेंगे और हम इसको तेजी से बिना जिजक यह दर्वाजे हम खोल देंगे एक के बाद देख पहली बाद आपको बता रहा हूँ अगनी विए स्कीम को हम खतम करके उठागे भार फेक देंगे दूसरी बाद यह जो इन्होंने गलत जी एस्टी बना रखी है यह जी एस्टी जो छोटे दुकानदारों को स्मॉलर मीडियम इंडिस्ट्री को खतम करने वाली जी एस्टी है अधानी वाली जी एस्टी है इसको हम बदल देंगे पाँच अलग-अलग टैक्स नहीं होगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में किसानों को टैक्स दे रखा है किसानों से टैक्स लेते हैं तो हमने डिसाइड किया है कि जितना इन्होंने पैसा नहां ये 22 लोगों को दिया है उतना पैसा हम हिंदुस्तान के किसानों को गरीबों को देने जा रहे और मैनेफेस्टों में मैंने बोला है तीन चार आट करांतिकारी काम मतलब देश को हिलाने वाले महराश्टा को हिलाने वाले काम करे है सबसे बड़ा काम दुनिया में किसी सरकार ने ऐसा सोचा ही भी नहीं करना छोड़ो सोचा ही नहीं है हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार के हम लिस्ट बना रहे है मोदी ने करोणों लोगों को गरीब बनाये न उन सारी की लिस्ट हम निकाल रहे है सारे के सारे नाम उन परिवारों में से हम एक महिला का नाम चुनेंगे हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और उस महिला के बैंक अकाउंट में 10,000 नहीं 20, 25, 30,000 नहीं 50,000 नहीं 90,000 नहीं 1,00,000 रुपिया साल काम डाल देंगे और ये मीडिया वाला जो भी बोलना चाहें बोलो हमें कोई फर्द नहीं पड़ता चलाओ चलाओ जितना चलाना है तुमें नाज गाना करो, डांस करो, चलाओ गाली दो हमें, कोई फर्द नहीं पड़ता ये कहते हैं हमने मन्रेगा योजना दी कहते हैं गरीबों को ये बिगाड रहे हैं आलसी बना रहे हैं अदानी को लाकों करोड रुपे दिया जाता है वो नहीं बगड़ता मगर मजदूरी करने वाले मजदूरी करने वाले गरीब लोग बगड़ते हैं किसान का करजा माफ होता है कहते हैं देखो बगाड़ दिया किसानों को 16 लाक करोड रुपे करजा माफ हो तो कि देखो, देखो, विकास हो रहे हूँ अब हम समझाएगे तुम लोगों को विकास क्या होता है कुरोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में एक लाग रुपिया साल का 8500 रुपए महीने का ठका ठक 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 कह ठक ठक ह। और वो कमप्यूटर से होगा, आटोमेटिक और उस दिन तक होगा जब तक ये परिवार गरी भी रेखा के उपर नहीं होंगे उससे पहले ब्रेक नहीं लगने वाली एक्सलेटर ही दबेगा एक लाग रुपे बैंक अकाउंट में अब यहां में बहुत सारे पुर्षे कहेंगे आप महिला को क्यों दे रहे हो हमें चाहिए आपको होगे मैं जानता हूँ मैं आपको उताता हूँ 21 मी सदी में आप दोनों काम करते हो स्री और पुर्ष दोनों काम करते हो बाहर जाते हैं 8-10 घंटा बाहर घर में बाहर काम करते हो और फिर आप दोनों घर आते हो आप rest करते हो और आपकी जो बीबी है माता है वो 8 घंटे एक्स्ट्र काम करती है उसके लिए किसी भी सरकार ने उस काम के लिए किसी भी सरकार ने दुनिया की किसी भी सरकार ने महिलाओं को compensation पैसा नहीं दिया है अब ये पहली सरकार होगी जो इस बात को accept करेगी कि हमारी महिलाएं देश के भविश्य की रक्षा करती है पुर्शों से ज़ादा काम करती है और उनके बैंक अकाउंट में एक लाग रुपिया डालने जा रही है और मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ या आप अभी तालीब जा रहे हैं अंत में ये पैसा आप लोग ले जाओगे दबाव डालके किसी ना किसी तरह आप लोग को भी इससे फाइदा होगा मगर बैंक अकाउंट महिलाओं के नाम में होगा दूसरी बात आशा अंगरवारी में जो महिलाएं काम करती हैं उनके आमदनियम दुगनी करने जा रहे हैं और मनरेगा में मनरेगा में आज 250 रुपे मिलते हैं सरकार आने के एकदम बाद 400 रुपे आपको मिलेंगे अब ठोड़ी सी किसानों की बात करना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने आपको जीस्ट आपपर जीस्ट लगाई जमीन अधिकरन बिल उन्होंने रद किया आपके हक लिए आपका कर्जा माफ नहीं किया और आपको सही दाम नहीं देते हैं जब भी आपको अपना माल करीदना होता है धान शुगर केन सोया जो भी हो जब भी आपको करीदना होता है नरेंद्र मोदी इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पॉलिसी को गुमा देता है और आपको सही रेट नहीं मिलता तो आपकी दो ही मांगे हैं मैं जानता हूँ लाकों किसानों से मैंने बात की है आपकी दो मांगे हैं पहला एक कर्जा माफी और दूसरा हमें सही दाम चाहिए हमें फ्री में कुछ नहीं चाहिए हमें कोई फ्री गिफ्ट नहीं चाहिए हमें अपने काम के लिए खुन पसीने के लिए सही रेट चाहिए ये दो काम हम आपके लिå करने जा रहे हैं किसान का करज़ा माफ हम करेंगे मगर हम वहाँ नहीं रुकने वाले देखो अरभ पतियों का एक बार करज़ा माफ नही गोता जब भी वो चाहते हैं नरेंडर मोदी उनका करज़ा माफ करता है इसलिए कि हमें कोमिशन बनाएंगे उसका नाम होगा किसान कर्जा माफी कोमिशन जब भी वो सरकार को कहेगा कि हिंदुस्तान के किसानों को कर्जा माफी की जरूरत है उस दिन सरकार कर्जा माफी कर देगी मैं आपको बता रहा हूं वो 5% की 2% की सरकार चला रहे हैं हम 90% की सरकार चलाएंगे और जितना उसने नरेंद्र मोधी ने उनको दिया न उतना ही मैं उठा के किसान को, गरीब को, दलेतों को, पिछडों को, आधिवाजियों को देने जा रहा हूं मुझे कोई फर्क नी पड़ता और मेरे ले पता ही क्या है जितना ही ये मीडिया वाले चलाएंगे न उतना ही मुझे लगेगा ये बिटकुश सही काम कर रहा हूं और करो इसको अब नरेंद्र मोधी ने करोणों लोगों को युवाओं को बेरोजगार कर दिया जब आपने उनसे पूछा था भईया हमें रोजगार दो कहते पकोड़े बनाओ कोविट के समय आपसे कहा भईया ठाली बजाओ मोबाइल फोन की लाइट आउन करो और मज़े की बात बताता हूं उसी टाइम जो कमपनी कोविट की वैक्सीन बना रही थी जिसको हजारों करोड रुपए सरकार दे रही थी वो ही कमपनी नरेंदर मोधी की पार्टी को पैसा दे रही थी एलेक्टोरल बॉंड में लिखा है तो आप मर रहे थे सांस नहीं ली जा रही थी वेंटिलेटर नहीं था ओक्सिजन नहीं था और जो कमपनी वैक्सीन बना रही थी वो नरेंदर मोधी की पार्टी को डोनेशन दे रही थी बात समझ जाओ बात समझ जाओ तो आपको बेरोजगार बनाया अदानी का बेटा है वो जौब पर्मनन जौब पर करने से पहले अप्रेंटिशिप करता है टेंपररी जौब करता है चे महीने के एक साल में एक साल की अपने पिता के कमपनी में उसको काम दिया जाता है और उसके बाद एक साल बाद उसको permanent किया जाता है ये हिंदुस्तान के जो करोड़ों युवाओं है इनको ये facility नहीं दी जाती तो हमारी एक scheme है, गरांतिकारी scheme है, उसका नाम पहली नौकरी पक्की guarantee guarantee, ये नहीं कानूनी अधिकार ऐसे नहीं, कानूनी अधिकार, जैसे मनरेगा में कानूनी अधिकार है अगर किसी ने मनरेगा का काम मांगा तो देना ही पड़ेगा वैसे ही apprenticeship का पहली नौकरी का हमने कानूनी अधिकार दिया है मतलब हिंदुस्तान का कोई भी पेरोजगार graduate, diploma holder college graduate, university graduate कोई भी सरकार से कह सकता है मुझे अपनी पहली एक साल की नौकरी चाहिए सरकार मना नहीं कर सकते नौकरी कहां मिलेगी private sector public sector सरकारी offices में सरकारी हस्पतालों में सरकारी college universities में करोणों युवाओं को एक साल की नौकरी पहली नौकरी पक्की अभी तो भाया मैंने बात बोली नहीं अभी आप तालिव जा रहे हो पहली नौकरी पक्की एक लाग रुपए बैंक अकाउंट में साल के 8500 रुपए महीने के एक साल के एक लाग रुपए हर युनिवर्सिटी ग्रैजुएट कॉलेज ग्रैजुएट को और हिंदुस्तान को दुनिया की सबसे बहतर trained workforce मिलने जा रही है मतलब training भी कर देंगे पहली नौकरी भी दे देंगे और जेब में एक लाग रुपए भी दे देंगे यह देखिए कॉंग्रेस का कमाल तो यह शुरुआत है बहीं और बहनों जाती जनगर्ना महलक्ष्मी स्कीम पहली नौकरी पक्की किसानों का कर्जा माफ guaranteed कानूनी MSP मजदूरों को 400 रुपए आशा अंगन वाडियों की आमदनी दुगनी यह शुरुआ थे यह हम आपके लिए करने जा रहे हैं अब नरेंद्र मोधी जी के भाशन देखिए आप जानते हो कि करनाटक में रवन्ना नाम सुना आपने हाँ सुना उसने 400 महिलाओं का बलतकार किया है रेप किया है मोधी जी ने ऐसे स्टेज पे रवन्ना जी के लिए वोट मांगे हैं होम मिनिस्टर को बीजेपी के मले ने चिट्टी लिकी थी छे महिने पहले कि ये रवन्ना है इसने 400 महिलाओं का रेप किया है होम मिनिस्टर ने कोई कारवाई नहीं की नरेंद्र मोधी जी जानते थे कि इस व्यक्ति ने 400 महिलाओं का रेप किया क्यों क्योंकि होम मिनिस्टर जानते थे तब भी जाके नरेंद्र मोदी कह रहे हैं इस रवन्ना को वोट दो इसका समर्थन करो मुझे जिताओ मैंने ये करनाटक में बोला नैशनल मीडिया के एक अगबार ने ये बात नहीं लिखी एक अगबार ने नहीं लिखी वो अगबार में लिख रहे थे राहूल गांधी अमेटी और राइबरेली से चुनाव नहीं लड़ेगा वो चल रही थी मीडिया इनकी अब मैं राइबरेली से चुनाव लड़े हूं बिलकुल चुप हो गए तो वो कभी नरेंद्र मोधी कभी पाकिस्तान की बात करेगा कभी समुदर के नीचे जाके मतलब ड्रामा करेगा और मतलब आपने देखा पता नहीं देखा मतलब समुदर के नीचे जाके बिलकुल दरा हुआ था वहिया कुछ हो ना जाए यहां पे तो मजाग बना रख़ा है राजनेती का और सीनियर नेता जो हैं शरत पवार जी जैसे हैं सीनियर नेता जो हैं उनका आप मान कर रहे हैं उनके बारे में उल्टी सी दिवाद बोलते हैं मतलब प्रधान मंत्री में थोड़ी तो मतलब लेवल होनी चाहिए प्रधान मंत्री को देश की बात करनी चाहिए विकास की किसानों की बात मतलब क्या मतलब है senior नेता का आप मान करना क्या मतलब क्या फाइदा मिल रहा है उनको क्या सोचते हैं कि हिंदुस्तान की जनता खुश हो जाएगी हिंदुस्तान की जनता उनसे ये जानना चाहते हैं आप 50% का जो अरक्षन का है उसको हटा रहे हो ये सवाल है जाती जन्गर्ना कर रहे हो ये सवाल है उनका तो जवाब देते ही नहीं है तो ये मैं आपसे कहना चाहता था देखिए जब मैं महराष्टरा में लैंड करता हूँ ना तो जैसे आज मैं लैंड किया यहांपे मुझे लगता है कि ये Congressy State है ये अगर मैं आपको बता रहा हूँ मैं जैसे ही यह लाइट करता हूँ मुझे मज़ा आता अच्छा लगता है कि मैं मतलब Congress की जो और मैं संगर्टन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं विचार धारा की बात कर रहा हूँ जो आप लोगों में हजारों साल से आपके खून में Congress Party की विचार धारा है आपको बताने की भी ज़रूद नहीं है आपको बताने की भी ज़रूद नहीं है आपके दिल के अंदर है मतलब वो आपके चेहरे पे लिखा हुआ है तो मैं जानता हूँ यहाँ पर Natural Congress Party की विचार धारा है मैं आपको हमारे जो यहाँ बबर शेट टाइगर जो बैटे हुए है यह दूसरे तरीके के टाइगर होते है देखो भी यह आमतोर से जंगल में आपको मतलब एक दो किलोमेटर में एक टाइगर मिलता है है ना यहाँ पर देखो कितने एक साथ बैटे हुए है तो मैं आपको बता रहा हूँ आप हमारी रीड की हड़ी हो आप आप देश को बदलने वाली फोज हो आप अपनी शक्ति को फहचानो आप देश को बदलने वाली फोज हो आपके खून के अंदर आजादी की लड़ाई फूले जी की विचारधारा अमबेटकर जी की विचारधारा गांदी जी की नहरू जी की विचारधारा आपके खून के अंदर है उसको निकाला नहीं जा सकता आपके माता पिता के अंदर है आपके बच्चों के अंदर है तो ये मैं आपसे कहना चाहता था आपने मेरा मूड बहुत अच्छा कर दिया मैंने आपका मूड अच्छा कर दिया अचा ये अभी ये आकरी बात आकरी बात जो मैं यहाँ जब महराश्टरा में यात्रा में निकला था तो बहुत सारे युवाओं ने मुझे कहा, कि राहुल जी मोधी जी ने हमें बेरोजगार कर दिया हम पेपर लेते हैं और महीनों के लिए हम रात दिन काम करते हैं और जिस दिन पेपर देना होता है, उससे एक दिन पहले हमें किसी के मोबाइल फोन पे पेपर लीक हो जाता है पेपर दिख जाता है जो बेमानी करता है वो पेपर लीक करवा देता है बिना पढ़ाई करे वो आगे निकल जाता है और जो इमानदारी से पढ़ाई करता है उसका नुकसान होता है और हजारों यवाँ ने ये मुझे बुला तो हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है एक नया कानून लाएंगे जिससे कड़ी सी कड़ी सजा पेपर लीक वालों को होगी और ये जो नया फैशन बना है नरेंदर मोदी जी ने कि इग्जामिनेशन प्राइवेट कंपनिया करा रही है इसको हम बंद कर देंगे सरकारी संस्ता ही पेपर दे पाएंगी और अगर किसी ने पेपर लीक करवाया तो हम कड़ी सी कड़ी सजा उसको देंगे अंत में आप जानते हो शिवाजी महराज की जै हिंद जै महराष्ट्रा नमस्कार